Hello friends, welcome back to Myshaz kitchen. आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है फ्रेंड्स। क्या आपको भी एकदम juicy और tender mutton चाहिए? जब भी हम कभी घर में mutton curry या और कोई mutton की चीज़ बनाते हैं ना, तो mutton एकदम tender नहीं बनता, वो धागेदार बनता है और हमारे दांतों में अटकने लगता है, जो हमें बिल्कुल पसंद नहीं होता। इसीलिए स्पेशली mutton लवर्स के लिए आज मैं mutton को किस तरह से गलाना यानी पकाना चाहिए और उसे किस तरह से यूज़ करना चाहिए, इसे स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत करें। और अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, share और subscribe करना मत भूलिए। देखिए फ्रेंड्स, mutton को गलाने से पहले हमें mutton को 15 मिनट तक पानी में भिगो कर रखना है और पानी में अच्छे से भीगने के बाद अगर 5-6 पानी से उसे धोएंगे ना, इस तरह से हमें एकदम ट्रांसपेरेंट पानी मिलेगा। तो बस अभी इसे निचोड़ करके एक बाउल में हम निकाल लेते हैं। तो मैं अभी सभी, अ, mutton को इस बाउल में निकाल लेती हूँ और अभी हमें इस mutton को मैरिनेट करना है, जो बहुत ही ज़रूरी स्टेप होती है फ्रेंड्स हमारे mutton को juicy और tender करने के लिए। तो यहाँ पर, अ, मैरिनेट करने के लिए हमें जो चीज़ें इसमें ऐड करनी है उसमें सबसे पहले 2 चम्मच इतना अदरक लहसुन का पेस्ट हमें ऐड करना है। इसके बाद आधा चम्मच इतना हल्दी पाउडर, ये देखिए। और अभी हम ऐड करेंगे 1.5 चम्मच इतना नमक। ये छोटा वाला चम्मच है, आप चाहे तो अपने, अ, हिसाब से नमक इसमें डाल दीजिएगा। और इसके बाद हम इसमें डालने वाले हैं 6 medium size की इस तरह से पतले पतले स्लाइसेस में कट की हुई प्याज। ये देखिए, प्याज को एकदम पतले स्लाइसेस में और इस तरह से हमें कट करना है। तो अभी इस प्याज को हम इसी mutton में ऐड कर देते हैं। तकरीबन 1.5 किलो इतना mutton मैंने यहाँ पर लिया है और उसके लिए मैं 6 medium size की प्याज यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पर कम प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन देखिए मैं जब ये करी बनाऊँगी ना तो इसी प्याज से मैं करी यहाँ पर बनाने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने ज़्यादा मात्रा में इसमें प्याज ऐड कर दी है। और अभी इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इसी दौरान फ्रेंड्स, अगर आपने Myshaz kitchen YouTube channel को अभी तक subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए और जो बाजू में बेल आइकन होता है उसे भी प्रेस कीजिए। mutton को अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हमें लीड से इसे कवर करके साइड में रखना है कम से कम आधे घंटे के लिए। आपको अगर जल्दी है ना तो आप इसे 15 से 20 मिनट तक भी मैरिनेट कर सकते हैं। और ये देखिए आधे घंटे के बाद मैंने लीड को हटा दिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर पानी रिलीज़ हो चुका है mutton से और ये प्याज भी अच्छे से ही इसमें soft हो चुकी है। यही एक स्टेज होती है फ्रेंड्स कि हमारा जो mutton है ना वो एकदम juicy और tender बनता है। तो अभी इसे हमें गलाना है यानी पकाना है, तो एक कुकर लेंगे और उसमें इस mutton को ऐड कर देंगे।
इस mutton को गलाने के स्टेज में भी हमें बहुत सारी चीज़ें याद रखनी है, जो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आगे दिखाऊंगी। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं, आधा ग्लास इतना, बस सफिशेंट है, आधा ग्लास इतना पानी इसमें डाल करके इससे लीड से अभी कवर कर लेंगे और कुकर को रख देंगे गैस पर। फर्स्टली हमें यहाँ पर हाई फ्लेम पर कुकर में एक सीटी आने देनी है और थोड़ी ही देर में देखिए कुकर में एक सीटी लग चुकी है। तो अभी हमें गैस का फ्लेम लो और मीडियम के बीच का कर देना है और बस इसी फ्लेम पर हमें कुकर को दो सीटियाँ लगानी है। और देखिए ना फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट में ही कुकर में फर्स्ट वाली सीटी लो फ्लेम पर आ चुकी है और अभी दो से तीन मिनट में उसकी दूसरी भी सीटी इसी तरह से आ जाएगी। और अभी क्या करेंगे हम, ये भाप जो है ना इसे इस तरह से लॉक कर देंगे और इसी तरह से यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ करके कुकर को अच्छे से ठंडा होने देंगे। इसी स्टेज में mutton कुकर के अंदर भाप में ही अच्छे से पक जाता है। तो बस अभी इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं, ठंडा होने तक हम वेट करेंगे। और देखिए थोड़ी ही देर में कुकर अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अभी हम लीड को हटा देंगे और ये लीजिए फ्रेंड्स, एकदम tender juicy mutton यहाँ पर हमारा गलकर तैयार है। अभी क्या करना है, ये जो प्याज हमने इसमें यूज़ की है ना, इस प्याज को हमें इस तरह से चम्मच से अच्छे से हिला करके मैश करना है। कुकर को थोड़ा सा टेढ़ा करके इस तरह से बढ़िया सा प्याज को मैश करने के बाद थोड़ी ही देर में ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया सा यहाँ पर प्याज हमारी मैश हो चुकी है। प्याज को मैश करने वाली प्रोसेस हमें गरम-गरम में ही करनी होती है। अगर एक बार ये ठंडा हो जाए ना तो ये मैश करने में थोड़ा दिक्कत हो जाएगी। और ये देखिए यहाँ पर ये mutton भी अच्छे से पक चुका है। मैं आपको एक प्लेट में निकाल करके इसे तोड़ कर भी दिखाती हूँ। ये थोड़ा सा पीस ठंडा हो चुका है। तो ये देखिए किसी भी तरह से इसे तोड़िएगा, एकदम soft है, एकदम juicy है, एकदम बढ़िया टेस्ट वाला है। mutton को तोड़कर देखने के बाद आपको अगर लगे ना कि आपका mutton पका नहीं है तो उसे और एक सीटी दे करके अच्छे से पका लीजिएगा। यह गैस के फ्लेम पर डिपेंड करता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मेरा तो mutton अच्छे से तीन ही सीटियों में गल चुका है और मैंने उसे कुकर से निकाल करके एक डिश में भी डाल दिया है। और ये देखिएगा बढ़िया सा यहाँ पर सिंपल साल्टी जो mutton curry होती है ना वो बनकर तैयार है। आप इस सिंपल सी salty mutton curry को चावल या पराठे के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, बच्चे तो इसे बहुत शौक से खा लेते हैं। और ये यहाँ पर ठंडा होने के बाद आप इसे फ्रिज में स्टोर करके तीन से चार दिन तक आराम से इसका यूज़ कर सकते हैं। आप इससे mutton curry बनाइएगा, mutton बिरयानी बनाइएगा, mutton तहारी बनाइएगा, इंस्टेंट आप इसका यूज़ कभी भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा यह mutton गलाने का formula अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्त रिश्तेदारों में share करें और इसे घर पे ट्राई करने के बाद एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले रेसिपी में। धन्यवाद।